Hello friends, स्वागत है आप सभी का top3 world में। आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ इस तरीके के डिटर्जेंट के या फिर कैचअप के सॉस के कुछ भी पाउचेस आपके पास पड़े हुए हैं, बहुत ज़्यादा ये मजबूत होते हैं, तो इससे बहुत ही ज़्यादा कमाल के रीयूज़ आइडिया आपको आज का वीडियो बहुत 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 ज़्यादा पसंद आएगा, ये मुझे पता है। तो चलिए शुरू करते हैं हम आइडिया नंबर वन से। तो इसके लिए मैंने इस तरीके का एक एरियल डिटर्जेंट का जो पाउच होता है वो ले लिया है। ये बहुत ज़्यादा मजबूत होता है और आप किसी भी डिटर्जेंट का इस तरीके से पाउच ले सकते हैं, आपके पास जो भी अवेलेबल है। तो इसे मैंने फोल्ड करके रखा है, ऊपर से जो ढक्कन वाला हिस्सा था उसे मैंने इस तरीके से क्रॉस में कट करके निकाल दिया है। उसके बाद ऊपर से भी कट करके इसे ओपन कर लिया है। अब इसे हमें उल्टा कर लेना है। इसे आप लोग बहुत ज़्यादा आसानी से उल्टा कर सकते हैं। तो देखिए ये मैंने उल्टा कर लिया है। अब यहाँ ऊपर की साइड से जो एक्स्ट्रा हिस्सा था थोड़ा सा, उसे भी मैं कट करके निकाल दूँगी। दोनों साइड को हम इक्वल कर लेंगे। उसके बाद इस तरीके से मैंने यहाँ पर मार्किंग कर ली है। तो आप अपने हिसाब से साइज़ छोटी छोटी बड़ी कर सकते हैं। और बीच में एक छोटा सा कट लगाकर पहले मैंने एक होल बना लिया है। अब इस तरीके से पूरे राउंड में अच्छे से मैं कट कर लूँगी। ऊपर एक साइड पर कट करने के बाद इस तरीके से हम नीचे वाली साइड पर भी मार्किंग कर लेंगे और यहाँ पर भी हमें कट कर देना है। तो देखिए ये हमारा प्यारा सा bag बनकर रेडी हो चुका है। बहुत ही ज़्यादा ये सुंदर लग रहा है, लेकिन फिर भी मैंने इसका ही कटे हुए एक और पाउच का मैंने यूज़ किया था, उसमें से ही कटे हुए हिस्से का इस्तेमाल करके एक फ्लावर बना लिया है। आप जैसे चाहें वैसे इसे डेकोरेट कर सकते हैं और अगर आप डेकोरेट नहीं करना चाहते हैं तो ऐसे ही रख सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा ये सुंदर लग रहा है। तो फ्लावर का शेप देने के बाद मैंने यहाँ पर सेंटर में उसे लगा दिया है और एक छोटा सा फ्लावर था मेरे पास उसे ले लिया है और यहाँ पर बीच में उसे भी लगा दिया है। तो इस तरीके से मैंने इसे डेकोरेट किया है। आप इसका अलग-अलग कई तरीक़ों से इस्तेमाल कर सकते हैं जैसे आपका मन चाहे। मुझे ये बहुत ज़्यादा पसंद आया, आपको कैसा लगा? और ये बहुत ज़्यादा मजबूत भी होते हैं। अब देखते हैं आइडिया नंबर टू। तो इसके लिए देखिए मैं सॉस यानी कि कैचअप का पाउच है उसका यूज़ कर रही हूँ और इस तरीके से मैंने सेंटर से मार्क करने के बाद ऊपर की साइड से भी राउंड शेप देते हुए मार्क कर लिया है। इसका ढक्कन वाला जो हिस्सा है उसे हमें निकाल देना है। तो इस तरीके से मैंने एक साइड पर कट कर लिया है। अब इसे हम बीच से फोल्ड कर लेंगे और यहाँ पर मैं फिर से मार्किंग कर लूँगी और बाद में कट करूँगी, क्योंकि दोनों साइड से हमारा इक्वल साइज़ में कटिंग हो और दिखने में ये थोड़ा अच्छा लगे। तो देखिए इस तरीके से कट करने के बाद ऊपर से अभी भी थोड़ा जॉइंट था उसे भी मैंने कट कर दिया और यहाँ आगे वाले हिस्से पर जहाँ पर हमने मार्किंग की थी वहाँ से भी मैंने कट कर दिया है। अब यहाँ पर हम छोटा सा एक होल बनाएंगे। तो पहले मैंने मार्किंग कर ली है और इस तरीके से मैं यहाँ पर एक छोटा सा कट लगाऊंगी। तो ये हो गया। इसके बाद मैंने एक कपड़ा ले लिया है, इसी के साइज़ का मैंने कट कर लिया है और इसे मैं ग्लू गन की हेल्प से यहाँ पर पेस्ट करूँगी।
आप यहाँ पर फेविकोल का भी यूज़ कर सकते हैं या और कोई ग्लू है आपके पास उसका यूज़ भी कर सकते हैं। और कपड़े के अलावा जैसे चाहे वैसे जो भी चीज़ है आपके पास जिसका भी यूज़ करना चाहते हैं उसका यूज़ करके आप इसे डेकोरेट कर सकते हैं। तो बहुत ही ज़्यादा आसान तरीके से ये मेरा हैंगिंग ऑर्गेनाइज़र रेडी हो चुका है। इसका यूज़ मैंने किचन में किया है। इसके अलावा आप अपने मोबाइल को चार्ज करने के लिए या फिर बाथरूम में इसका यूज़ कर सकते हैं। सो आई होप ये छोटा सा आइडिया तो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अब देखते हैं आइडिया नंबर थ्री। इसके लिए भी पाउच का ही आपको यूज़ करना है छोटे से, और सेम तरीके से आपको डेकोरेट कर लेना है, कट कर लेना है। उसके बाद देखिए इसके नीचे वाले हिस्से में मुझे होल करना है, तो अंदर वाली साइड से ही मैं सीज़र का यूज़ करके यहाँ पर बड़े-बड़े से होल कर लूँगी। आपके पास कोई और चीज़ है तो उसका यूज़ करके आपको बस यहाँ पर होल करने हैं, जिससे कि इसके अंदर पानी ना रहे। तो देखिए इसका यूज़ हम किचन में ही कर सकते हैं अपने स्क्रब को रखने के लिए। हमारे स्क्रब इधर उधर घूमते रहते हैं, जिससे गंदा भी लगता है, साथ के साथ इसमें स्मेल भी आती है। तो आप इस तरीके से इसे रख सकते हैं और बेड स्मेल से बच सकते हैं और किचन को अच्छे से ऑर्गेनाइज रख सकते हैं। अब बढ़ते हैं आगे और देखते हैं आइडिया नंबर फोर, जिसके लिए भी मैंने लिक्विड डिटर्जेंट का खाली पैकेट ही ले लिया है और इस तरीके से इसका जो हैंडल वाला हिस्सा है वहाँ पर मैंने मार्किंग करी है साइड में, और इस तरीके से दोनों साइड पर मार्क करने के बाद एक साइड से मैंने कट किया है, ढक्कन वाले हिस्से को निकाल दिया है। इसी तरीके से इसके सामने वाली साइड को भी हमें फोल्ड करके कट कर देना है। अब यहाँ ऊपर वाली साइड से ये जॉइंट है तो इसे भी मैं कट कर दूंगी, लेकिन अभी भी इसका हैंडल यहाँ पर अटक रहा है, ये पूरा नहीं ओपन हो रहा है, तो मैंने थोड़ा सा और यहाँ पर कट कर दिया। इसके बाद इसे फोल्ड करके दूसरी साइड पर भी इसी के मेज़रमेंट से मैं इसे कट कर दूँगी। तो बस आपको ये देख लेना है कि किस तरीके से ये कट हो पाएगा, उस हिसाब से आपको कम से कम जगह हमारी जाए उस हिसाब से आपको कट कर लेना है। अब एक हिस्से को मैंने इस तरीके से फोल्ड कर लिया और स्टेपलर की हेल्प से मैं यहाँ पर पिन कर दूँगी, तो ये इस तरीके से रेडी हो चुका है। अब आप चाहें तो ऐसे भी इसका यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इसे थोड़ा सा अच्छा लुक देने के लिए मैं इसे डेकोरेट कर रही हूँ। पुरानी साड़ी की लेस का मैंने यूज़ किया है और ग्लूगन की हेल्प से मैं यहाँ पर इसे अटैच करूँगी। तो इसकी रॉन्ग साइड पर अटैच करने के बाद देखिए यहाँ पर भी हम ग्लूगन को लगाकर इस तरीके से इसे फिक्स कर लेंगे। तो आप चाहें तो यहाँ पर स्टेपलर का यूज़ कर सकते हैं। और साड़ी की लेस का जो मैंने यूज़ किया है उसके अलावा जैसे मैंने आगे आपको दिखाया वैसे कोई भी कपड़ा या किसी और चीज़ से आप इसे डेकोरेट करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए काफ़ी चौड़ी लेस है ये वाली, तो मैंने दो लेस के पीस कट करके ले लिए हैं। आपकी लेस अगर पतली है तो आप यहाँ पर तीन या चार लेयर भी लगा सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए मैंने यहाँ पर लेस को अटैच कर दिया है, फिक्स कर दिया है। अब बैक साइड से भी ये थोड़ा सा अच्छा दिखे उसके लिए मैंने एक कपड़ा ले लिया है और इस तरीके से मैं यहाँ पर कपड़े को भी अटैच कर दूँगी ताकि ये पीछे की साइड से भी अच्छा लगे।
तो इस तरीके से मैंने इसे रेडी कर लिया है। आप जैसे चाहें वैसे इसे कर सकते हैं और ग्लू गन की जगह पर आप चाहें तो जैसे मैंने आपको पहले ही बताया, वैसे आप स्टेपलर पिन का यूज़ करके भी चारों ओर स्टेपलर करके इसे रेडी कर सकते हैं। तो ये हमारा बहुत ही प्यारा सा एक ऑर्गेनाइज़र बनकर रेडी हो चुका है, जिसे हम अपने कपड़े सुखाने की डोरी के ऊपर इस तरीके से लगा देंगे। यहाँ पर मेरी डोरी है तो मैंने ऊपर की साइड से स्टेपलर का यूज़ करके इसे पिन कर लिया है, अच्छे से फिक्स कर दिया है। आपकी अगर पाइप है तो आप साइड से पिन करके इसे फिक्स कर सकते हैं। बस इस तरीके से मैंने इसके अंदर कपड़े सुखाने के पिन को रख भी दिया है। इसे निकालना रखना बहुत ज़्यादा आसान है और इजीली ये मूव भी करता है। तो आप लोग इसे कपड़े सुखाते वक्त इस तरीके से साथ के साथ मूव करते जाएं और पिन का यूज़ कर सकते हैं। कपड़े सुखाते वक्त भी आसानी हो जाती है और जब हम कपड़ों को उठाएंगे उस वक्त भी बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है। हम इसके अंदर इजीली पिन को डाल सकते हैं, कपड़ों को उठा सकते हैं, तो काम बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है। मुझे अच्छा लगा ये आइडिया, आपको कैसा लगा? अब देखते हैं आइडिया नंबर फाइव, जिसके लिए भी मैं इसी तरीके के डिटर्जेंट के खाली पैकेट का यूज़ कर रही हूँ और आपको ऊपर से कट कर लेना है। मेरे पास और bag नहीं थी तो मैं इसी का यूज़ कर रही हूँ और आपको सिर्फ ऊपर से कट करना है, इसे उल्टा कर देना है। यहाँ पर जो मैंने हैंडल के लिए होल बनाए थे वो करने की ज़रूरत नहीं है और इसे आपको इस तरीके से अंदर की तरफ फोल्ड करना है। तो मैंने इस तरीके से इसे अंदर की तरफ फोल्ड कर लिया है। बहुत थोड़ा सा ज़्यादा हम फोल्ड करेंगे तो इस तरीके से फोल्ड करने के बाद इसके कॉर्नर को आपको पकड़कर इस तरीके से हाथों से ही दबा लेना है। तो देखिए बहुत ही अच्छा सा इसका शेप आ जाएगा, है ना, एकदम मस्त। तो ये हमारा बहुत ही ज़्यादा प्यारा सा एक bag बनकर रेडी हो चुका है, जिसके अंदर आप अपने ज़रूरत की छोटी-मोटी बहुत सारी चीज़ों को ऑर्गेनाइज़ करके रख सकते हैं। तो ये एक बहुत ही प्यारा सा ऑर्गेनाइज़र रेडी हो चुका है, जिसे आप अलग-अलग तरीक़ों से इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा आप चाहें तो इंडोर प्लांट को रखने के लिए भी इसका यूज़ कर सकते हैं। आप चाहें तो इसे डेकोरेट कर सकते हैं या फिर ऐसे ही यूज़ कर सकते हैं। कहीं पर भी रखेंगे ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगेंगे। अब देखते हैं आइडिया नंबर सिक्स। तो उसके लिए भी आपको सेम तरीके से ही करना है, लेकिन इसका जो नीचे वाला हिस्सा है वहाँ पर जैसे मैंने आपको पहले बताया था वैसे ही होल बना लेने हैं बड़े-बड़े, जिससे आप ग्रो bag की तरह भी इसका यूज़ कर सकते हैं। अपने पसंदगी के प्लांट को इसके अंदर मिट्टी डालकर ऐसे ही आप लगा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा ये मजबूत bag है, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, लॉन्ग टाइम तक ये आपको अच्छे से काम देगा। तो ये भी अच्छा आइडिया है। आपको कैसा लगा कमेंट ज़रूर करना या फिर वीडियो को लाइक करना। अब देखते हैं आइडिया नंबर सेवन। तो इसके लिए देखिए हम यूज़ करेंगे इसके ढक्कन का। इसके ढक्कन को आपको बिल्कुल भी फेंकना नहीं है, बहुत ही ज़्यादा काम आने वाले हैं ये। तो सबसे पहले देखिए मैंने इसके ढक्कन को निकाल लिया है, अच्छे से वॉश कर देना है आपको। और फिर इसके ऊपर इस तरीके से एक छोटे-छोटे से एक्स्ट्रा कुछ लगे हुए थे तो उसे मैंने कट करके निकाल दिया है। तो आपको भी इसे कट करके निकाल देना है और एकदम इसे सीधा कर लेना है। अब इसका इस्तेमाल हम किचन में करेंगे। मैंने ग्लू गन की हेल्प से इसे इस तरीके से यहाँ पर पेस्ट कर दिया है दीवार के ऊपर। अब इसका यूज़ हम करेंगे अपने सीज़र को रखने के लिए। तो किचन में हमें सीज़र की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती ही रहती है और हम उसे इधर उधर रख देते हैं तो फिर टाइम पर हमें ये मिलती ही नहीं है। तो इसकी भी एक सही जगह होनी चाहिए। तो आप इस तरीके से बहुत ज़्यादा आसानी से इसके लिए स्पेशल जगह बना सकते हैं और इसे आप कभी भी यूज़ करके वापस यहीं पर रख सकते हैं। अब आती है बारी आइडिया नंबर एट की। तो सेम सीज़र की तरह ही हमें लाइटर के बिना भी किचन में बिल्कुल नहीं चलेगा और उसका यूज़ करने के बाद भी हम उसे कहीं पर भी छोड़ देते हैं, वहीं पर नीचे छोड़ देते हैं, जिससे वो गीला हो जाता है और बहुत जल्दी ही हमारे लाइटर ख़राब हो जाते हैं, बार-बार हमें नए ख़रीदने पड़ते हैं। तो आप इस तरीके से देखिए ढक्कन का इस्तेमाल करें। मैंने यहाँ पर दो ढक्कन लगा लिए हैं और इसके ऊपर आप अपने लाइटर को हैंग कर सकते हैं। तो ये हमारा लाइटर स्टैंड हो चुका है रेडी। आपको बार-बार लाइटर ढूंढना भी नहीं पड़ेगा क्योंकि हमें फिर लाइटर मिलता ही नहीं है और बहुत जल्दी आपका लाइटर ख़राब भी नहीं होगा। तो है ना एकदम कमाल के आइडिया। आप ढक्कन की हेल्प से अपने बहुत सारे पैसे बचा सकते हैं और समय भी बचा सकते हैं। तो ये आइडिया तो मुझे बहुत ही ज़्यादा काम का लगा, बहुत पसंद आया। आपको पसंद आया कि नहीं कमेंट करना, और अच्छा लगा है तो लाइक तो ज़रूर कर देना। अब देखते हैं आइडिया नंबर नाइन, जिसके लिए भी आप इस तरीके के डिटर्जेंट के, कैचअप के या फिर कोई भी और आपके पास हैंड वॉश वगैरह का पाउच है उसका यूज़ कर सकते हैं। और इसके अंदर आपको भर लेना है पानी। पहले आप अच्छे से इसे थोड़ा सा वॉश कर दीजिए, उसके बाद पानी भरकर इसके ऊपर इसका कैप वापस लगा दीजिए। अब इसे आपको रख देना है अपने फ्रीज़र में और जब चाहे तब आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं एज अ आइस bag. कई बार हमें डॉक्टर भी बोलते हैं और कई बार हमें खुद को भी पता होता है, जॉइंट का अगर दर्द हो रहा है हमें कलाई में या फिर छोटी-मोटी मोच आ गई है, वहाँ पर हमें अगर आइस से सिकाई करनी है तो ये आइडिया बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। अगर आप मार्केट से, मेडिकल से इस तरीके की आइस bag ख़रीदते हैं तो आपको बहुत सारे पैसे देने पड़ेंगे। ये एकदम फ्री का आइडिया है। इसके अलावा जब भी आपको डॉक्टर के पास सुई लगानी पड़ती है और वहाँ पर आपको छोटा सा बॉयल हो जाए, वो बहुत ज़्यादा दर्द करता है, तो वहाँ पर भी आप इस आइस bag से सिकाई कर सकते हैं, बहुत जल्दी ही राहत मिल जाती है। अब देखते हैं आइडिया नंबर टेन। तो उसके लिए देखिए सेम तरीका ही है, थोड़ी सी मेथड अलग है। तो आपको कर लेना है गर्म पानी और थोड़ी सी बड़ी bag ले लीजिए आप यहाँ पर, जैसे मैंने ये बड़ा सा डिटर्जेंट का bag लिया है और उसके अंदर मैं इस तरीके से सिंपली ही पानी को भर रही हूँ। आपके पास कोई और टूल है तो आप उसकी यूज़ से इसके अंदर पानी को भर लीजिए। अब इसका यूज़ कर सकते हैं आप गर्म सिकाई करने के लिए। तो जब भी पीरियड होते हैं उस वक्त ये बहुत ही ज़्यादा काम का आइडिया है, हर मंथ हमें इसकी ज़रूरत पड़ती ही रहती है। तो अगर आपके पास हॉट वाटर bag नहीं है तो इसका यूज़ आप हॉट वाटर bag की तरह कर सकते हैं।
बहुत ही ज़्यादा ये राहतदायक है। आप लोग ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही ज़्यादा काम आता है। अगर आपको बैक पेन है, वहाँ पर भी आपको गर्म सिकाई करनी है हॉट वाटर bag से, तो उसके लिए भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं। अब देखते हैं आइडिया नंबर इलेवन। तो उसके लिए भी मैंने इस तरीके के छोटे से पाउच का ही इस्तेमाल किया है। आपके पास ऐसा कोई भी छोटा मोटा पाउच है तो जैसे मैंने सेम आपको बताया था पहले, वैसे ही आपको इसे रेडी कर लेना है, फोल्ड करके कट करना है, डेकोरेट कर लेना है। और यहाँ पर जो छोटा सा होल मैंने बनाया था तो उसे मैंने थोड़ा सा कट करके बड़ा कर दिया है और इसका यूज़ हम करेंगे बच्चों के स्टडी टेबल के अंदर। तो देखिए यहाँ पर भी मैंने कैप लगा दिया है, जो इसका सॉस का ही ढक्कन था उसे मैंने लगा दिया है इस तरीके से। और इसके अंदर आप इसे हैंग करके बच्चों की छोटी-मोटी जो स्टेशनरी होती है उसे रखने के लिए इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जिसे बच्चे इधर-उधर छोड़ देते हैं, फिर उसे मिलती नहीं है, तो आप यहाँ पर रख सकते हैं और अपने स्पेस का भी ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा ये आप बॉक्स देख सकते हैं, ये सिंपल सा जो हमें नए कपड़ों में बॉक्स मिलता है वही है। उसके ऊपर मैंने टी शर्ट से कवर कर लिया है, तो ये भी बहुत ही प्यारा सा ऑर्गेनाइज़र बन गया है। इसके अलावा यहाँ पर डोरी है, हैंडल टूट गया था तो ये एक छोटा सा जुगाड़ कर लिया है। या आप लोग भी इसी तरीके से करते हैं मुझे ज़रूर बताना। तो जैसे मैंने स्टडी टेबल के अंदर लगाया है वैसे ही आप अपनी अलमारी के अंदर भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं।
अब देखते हैं आइडिया नंबर ट्वेल्व। तो उसके लिए देखिए आपको इसी तरीके का एक बड़ा सा पाउच लेना है, उसे आपको उल्टा कर देना है कट करने के बाद, जैसे मैंने आपको पहले बताया था वैसे ही। इसके बाद इस तरीके से हम इसे फोल्ड करेंगे। यहाँ पर आपको इस तरीके से होल बनाने की ज़रूरत नहीं है, bag की तरह नहीं यूज़ करना है तो फिर इस तरीके से ऊपर की तरफ आप इसे फोल्ड कर लीजिए। आप चाहें तो ज़्यादा कट करके आप इसको इस तरीके से एक ही बार फोल्ड कर सकते हैं, या फिर आप जितना चाहे उतना फोल्ड कर लीजिए। आपको ये जब आप यूज़ करेंगे उस हिसाब से आप फोल्ड कर सकते हैं। तो इस तरीके से करने के बाद अच्छे से इसके कॉर्नर को दबाकर मैंने रेडी कर लिया। अब बच्चों के छोटे-छोटे जो कपड़े होते हैं ना, छोटे बच्चों के, उसे ऑर्गेनाइज़ करने के लिए आप इसका यूज़ कर सकते हैं। आप यहाँ पर दो, तीन या चार बना सकते हैं और अपनी अलमारी में इसे रख दीजिए। बच्चों के छोटे-छोटे कपड़े होते हैं, छोटी-छोटी एक्सेसरीज होती हैं, छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं, जिसे रखने के लिए आप बहुत सारे इस तरीके के ऑर्गेनाइज़र बनाकर इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। सो फ्रेंड, ये थे पूरे बारह तरीके। आप भी अगर इस तरीके के पाउच को फेंक देते थे तो आज के बाद बिल्कुल मत फेंकना। ये बहुत ज़्यादा मजबूत होते हैं, टिकाऊ होते हैं, तो इनका यूज़ करके आप बहुत ही ज़्यादा काम की और प्यारी सी चीज़ें बना सकते हैं और अपने काम को आसान बना सकते हैं, अपने पैसे भी बचा सकते हैं। इनमें से आपको कौन सा आइडिया ज़्यादा पसंद आया, ज़्यादा अच्छा लगा, कमेंट ज़रूर करना। आपको वीडियो अच्छा लगा है, यूज़फुल लगा है तो प्लीज़ दोस्तों एक लाइक भी कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर करना। ऐसे ही और यूज़फुल वीडियो के साथ हम फिर मिलेंगे दोस्तों, तब तक के लिए जय भारत।